Now guys in this question मैं आप लोग को बताता हूं क्या दे रखा है। Let P Q be the double ordinate of ellipse and A A dash be the major axis of this ellipse. If P A and Q A dash produced meets at point R then locus of R is. अब आप खुद सोच के देखो, इस प्रश्न के अंदर कहीं भी कुछ भी दे रखा है क्या? मैं आप लोग को दोस्तों गाइडेंस दे रहा हूं यहाँ पे। एक बहुत अच्छा एलिप्स आप लोग यहाँ पे मान, एक बहुत अच्छा एलिप्स आप लोग यहाँ पे मान सकते हो, कोई गलती नहीं होती उसके अंदर। तो मैं एक एलिप्स यहाँ पे मान रहा हूं, x square by twenty five plus y square by sixteen equal to one. अब आप लोग बोलोगे सर ये क्यों माना आपने? भाई इसेंट्रिसिटी इस एलिप्स की एक रैशनल नंबर होती है, थ्री बाई फाइव इसकी इसेंट्रिसिटी आएगी, आप चेक कर सकते हो, ठीक है। अब मैं डायग्राम बनाऊंगा, मैं डायग्राम बनाऊंगा इस क्वेश्चन का, ताकि मेरे को समझ में आए कि भाई हो क्या रहा है। ये फाइव कॉमा जीरो है, ये माइनस फाइव कॉमा जीरो है, ये जीरो कॉमा फोर है, ये जीरो कॉमा माइनस फोर है, ठीक है। अब ध्यान से देखिएगा, आपको पीक्यू एक डबल ऑर्डिनेट दे रखी है रैंडमली कोई सी भी। डबल ऑर्डिनेट का मतलब क्या होता है? एक वर्टिकल लाइन बेसिकली, ठीक है। तो मैं इस पॉइंट को five cos theta comma four sine theta मान लेता हूं, ताकि मेरा ये point five cos theta comma minus four sine theta आ जाए, ठीक है भाई साहब। ये डबल ऑर्डिनेट हो गई। पी क्यू है तो इसको पी बोल देंगे, इसको क्यू बोल देंगे, ये ए है, ये ए डैश है, right. A A dash be the major axis of this ellipse. If P A, P A ये रही and Q A dash produced ये रही meet at R, then locus of R is. अब मेरा काम बिल्कुल सिंपल है, बिल्कुल सिंपल है। मैं क्या करूंगा, मेरा जो टेम्पलेट है, मैं पी ए की इक्वेशन लिखूंगा, क्यू आर की इक्वेशन लिखूंगा और मस्त पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन निकालूंगा। यही करना है मुझे ऑब्वियसली। तो देखो अब पी ए कहां से पास करा, देखो स्लोप ऑफ पी ए लिखो आप। स्लोप ऑफ पी ए क्या आएगी, four cos four sine theta minus zero y two minus y one upon x two plus x, five cos theta plus, ठीक है, फाइव कॉस थीटा प्लस वन, ठीक है ना। ध्यान से देख लो। अब यार मैं इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर सकता हूं, ऐसा मुझे लग रहा है। मैं बताऊं कैसे, देखो फोर बाय फाइव है ना, मैं साइन थीटा को two sine theta by two cos theta by two लिख देता हूं, और वन प्लस कॉस थीटा को two cos square theta by two लिख देता हूं। अब क्या थोड़ा सा मेरा कष्ट दूर हो गया। ये क्या आ गया, four by five tan theta by two. तो इससे इक्वेशन जो मेरी निंजा टेक्निक होती है ना, उससे क्या आ गई, four tan theta by two x minus five y. अभी कहां से पास कर रही है, माइनस फाइव कॉमा जीरो से, तो माइनस फाइव कॉमा जीरो यहां पे पुट कर दो, तो minus twenty tan theta by two आ गया।
ठीक है, ये आपकी पी ए लाइन आ गई। अब मैं क्या करूंगा, सिंपली क्यू आर लाइन लिखूंगा, क्यू आर लाइन, ठीक है। क्यू आर लाइन में अगेन स्लोप क्या आ जाएगी मेरी, देखो यार थोड़ा सा ना सिमिलैरिटी है यहाँ पे, आप इस चीज को समझो। जो M of Q A dash आएगी ना, वो क्या आ जाएगी, four sine theta upon five one minus cos theta. अब आपको ये समझना है, ये समझना पड़ेगा कि ये four by five cot theta by two आएगा, four by five cot theta by two आएगा, क्योंकि देखो अब ये क्या है ना, two sine theta by two cos theta by two बनेगा ना, तो साइन थीटा बाई टू इस बार कैंसिल हो जाएगा। तो ये क्या, इसकी इक्वेशन क्या आ गई, four cot theta by two minus x minus five is equal to five by, कहां से पास कर रहा है, फाइव कॉमा जीरो से, तो ट्वेंटी कॉट थीटा बाई टू। ठीक है सर। अब देखो ये आपकी क्यू ए डैश लाइन आ गई, ये आपकी पी ए लाइन आ गई, राइट। अब मैं इन दोनों का इंटरसेक्शन निकालूंगा, इन दोनों का इंटरसेक्शन निकालूंगा। हल्का सा लेंदी क्वेश्चन, नहीं नहीं नहीं, नहीं तो बेटा तभी थीटा भाई, एक बच्चा बोल रहा था थीटा तो चेंज हो सकता है, तभी तो लोकस निकाल रहे हैं मेरे भाई, तभी तो लोकस निकाल रहे हैं। थीटा चेंज हो सकता है तभी तो हम लोकस निकाल रहे हैं, ठीक है। थीटा चेंज हो रहा है तभी तो हम लोग लोकस निकाल रहे हैं। अब देखो मैं ये क्वेश्चन कर रहा हूँ, देखो दोस्तों कोई ना कोई ऐसी प्रॉपर्टी एग्जिस्ट करती है इसके अंदर, कोई ना कोई ऐसी प्रॉपर्टी एग्जिस्ट करती है जिससे ये बहुत इजीली निकल सकता है, मगर मैं प्रॉपर्टीज ही नहीं कर रहा हूँ क्योंकि प्रॉपर्टीज जनरली बच्चों को याद नहीं होती, तो मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि कैसे करोगे इसको, ठीक है। अब आप देखो अगर थोड़ा सा दिमाग लगाओगे ना, कैंसिल कर दो ना, सब्ट्रैक्ट कर दो इन दोनों इक्वेशन, दोनों इक्वेशन को आप सब्ट्रैक्ट करोगे तो क्या आएगा आपका, four tan theta by two minus four cot theta by two, y तो कैंसिल हो गया ना, तो ये कितना आ गया, minus twenty tan theta by two plus cot theta by two, तो ये कितना हो गया, फोर फाइव, राइट। तो x कितना आ गया आपका, five times tan theta by two plus cot theta by two. अब देखो ये माइनस मैंने एब्जॉर्ब कर लिया, तो इसको मैं cot theta by two minus tan theta by two. थोड़ा सा दिमाग लगाना है, हल्का सा दिमाग लगेगा यहाँ पे भी। अगर मैं कॉट थीटा बाई टू को one by tan theta by two लिख दूं तो ये क्या है, tan one plus tan square theta by two upon one minus tan square theta by two. ये होता है सेक स्क्वायर थीटा, ये सेक स्क्वायर थीटा होता है, सॉरी सेक थीटा होता है, माय मिस्टेक, ये सेक थीटा होता है, आप चेक कर सकते हो।
भाई कॉस टू थीटा का फॉर्मूला क्या होता है? Cos theta one minus tan square theta by two upon one plus tan square theta by two होता है। इसी का तो रेसिप्रोकल दे रखा है ये, देखो इसी का रेसिप्रोकल दे रखा है, तो ये कितना हो गया, इसका मतलब x मेरा दोस्तों फाइव सेक थीटा आ गया, ठीक है, फाइव सेक थीटा आ गया x, x मेरा फाइव सेक थीटा आ गया, करेक्ट, फाइव सेक थीटा मेरा x आ गया, ठीक है। अब मैं किसी भी एक इक्वेशन में ये वैल्यू पुट करने की कोशिश करता हूं। देखो मेरा क्या इक्वेशन क्या थी, four tan theta by two x minus five y minus twenty tan theta by two. X की वैल्यू मेरी फाइव सेक थीटा ही थी, इसको मैं यहां पुटकता हूं, ठीक है, ज्यादा टेंशन नहीं लेनी मुझे। देखो twenty tan theta by two sec theta minus five y minus twenty tan theta by two. Gut feeling मेरी कह रही है ये कितना आ गया, four times tan theta by two sec theta plus one, sec theta plus one आ गया, ठीक है। अब देखना दोस्तों, इसको भी थोड़ी सी गणित लगाएंगे, इसके अंदर भी, इसके अंदर भी थोड़ी सी गणित लगाएंगे, ठीक है, इसके अंदर भी थोड़ी गणित लगाने की कोशिश करते हैं हम लोग, ठीक है। इसको तो मस्त अपन हटा देते हैं। Four tan theta by two one plus sec theta, ठीक है। अब देखो मैं क्या करूंगा यहाँ पे, सेक थीटा प्लस वन है ना, मैं इसको ऐसे लिख दूं क्या, four tan theta by two sec theta plus one है, ठीक है, sec theta plus one basically one upon sec theta minus one हो जाता है, बट उसको भी कोई फायदा नहीं होगा, एक मिनट रुको, ठीक है। मैं एक काम करता हूँ, four tan theta by two है ना, इंटू ये सेक थीटा प्लस वन दे रखा है, आ, मैं एक काम कर सकता हूँ, एक काम तो चलो अपन एक काम करते हैं, सेक थीटा प्लस वन को one plus cos theta upon cos theta लिख देते हैं, और क्या, right, one plus cos theta upon cos theta, या फिर एक काम करते हैं इसको हाफ एंगल में कन्वर्ट कर देता हूँ। देखो सेक थीटा क्या होता है, tan square theta plus one upon one minus tan square theta. अब मैं क्या कह रहा हूँ, प्लस वन कर दो इसमें, इसमें मैंने प्लस वन किया ना, तो ये one plus tan square theta plus one minus tan square theta upon one minus tan square theta आ गया, है ना। ये देखो कितना हो गया ये, two upon one minus tan square theta, ठीक है बेटा। अब देखो ये क्या बन गया बेटा आपका, four tan theta by two था ही सही, Sec theta plus one क्या आ गया, into two upon one minus tan square theta by two, ये y आ गया। अब तुम ध्यान से देखो, ये फॉर्मूला टेन टू थीटा का, तो y आपका क्या आ गया, फोर टेन थीटा। अब यार आप मुझे खुद बता दो, x फाइव सेक थीटा है, y फोर टेन थीटा है, किसके कोऑर्डिनेट्स होते हैं ये? क्या ये हाइपरबोला के कोऑर्डिनेट्स होते हैं? हाइपरबोला के कोऑर्डिनेट्स होते हैं ना ये। इस तरीके से वर्क करना पड़ता है। तो आंसर क्या आएगा आपका, हाइपरबोला। ये क्वेश्चन दोस्तों बहुत ज्यादा लाइकली होते हैं जेई के अंदर आने में, जेई के अंदर आने में ये बहुत ज्यादा लाइकली होते हैं, ठीक है। मस्त, इसके अंदर ट्रिग्नोमेट्री भी लग गई और ट्रिग्नोमेट्रिक एप्लीकेशन भी हो गई।